Class ninth English का लास्ट चैप्टर the beggar की समरी सारांश को हिंदी में सुनेंगे। कहानी एक भिखारी की है। यह एक वकील Sergei और भिखारी के बीच वार्ता से आरंभ होती है। भिखारी कहता है कि उसने तीन दिन से खाना नहीं खाया है। आठ साल तक वह एक गांव में schoolmaster रहा और एक साजिश का शिकार हुआ, उसे स्कूल से निकाल दिया गया। एक साल से उसके पास कोई रोजगार नहीं है। Sergei भिखारी के overcoat और चेहरे को देखते हैं। वे सोचते हैं कि उसने उसे कहीं देखा है। भिखारी आगे बताता है कि उसे Kaluga प्रांत में एक पद की पेशकश की गई है, काम मिलने वाला है, लेकिन इसके लिए पैसे की ज़रूरत है। Sergei भिखारी को देखते हैं, उसे अचानक याद आता है कि उसने भिखारी को कहीं देखा है। वह भिखारी को बताता है कि दो दिन पहले वह उसे Sadovya Street में मिला था और बाद में उसने दावा किया कि वह एक छात्र था जिसे निष्कासित कर दिया गया था। भिखारी आश्चर्यचकित है और दावा करता है कि उसके पास यह साबित करने के लिए कागजात है कि वह एक गांव का शिक्षक था। Sergei उससे घृणा करता है। Sergei का कहना है कि इस धोखाधड़ी के लिए वह पुलिस को बुलाएगा। इस पर भिखारी ने कबूल किया कि वह एक रूसी गायक मंडली में गाया करता था और नशे के लिए उसे निष्कासित कर दिया गया था। वह कहता है कि उसके पास कोई विकल्प नहीं है, इसलिए वह उन्हें सच बताता है। Sergei कहते हैं कि उसे काम करना चाहिए, पर भिखारी कहता है कि उसे काम कहाँ मिलेगा। Sergei भिखारी से पूछते हैं कि क्या वह उसके लिए लकड़ी काटना पसंद करेगा। भिखारी तैयार हो जाता है। Sergei भिखारी को घर ले जाते हैं और अपने कुक ओल्गा को उसे वुड शेड ले जाने के लिए कहते हैं। भिखारी के शरीर की भाषा से यह स्पष्ट हो जाता है कि उसे काम पसंद नहीं, किंतु वह अपने ही शब्दों के जाल में फंस गया था, इसलिए काम करने आया था। यह भी स्पष्ट है कि वोदका एक तेज रूसी शराब पीने के कारण उसकी शक्ति क्षीण हो गई थी। Sergei ने ओल्गा और भिखारी को भोजन कक्ष में खिड़की से देखते हैं। वे उन्हें बर्फ से लकड़ियों के बीच अपना रास्ता बनाते हुए देखते हैं। ओल्गा ने गुस्से से दरवाज़ा पीट कर खोल दिया। फिर एक लॉग लट्ठे पर बैठकर भिखारी विचारों में खो जाता है। ओल्गा अपने पैरों से कुल्हाड़ी फेंकती है और गुस्से से थूकती है और उसे डांटती है, तो भिखारी लकड़ी के टुकड़े को काटने के लिए आधे अधूरे मन से प्रयास करने लगता है।
अब तक Sergei का गुस्सा गायब हो गया है। वह एक शराबी और शायद बीमार आदमी है। फिर भी उसने उसको कठोर श्रम पर लगाने के लिए वे शर्म महसूस करते हैं। एक घंटे के बाद ओल्गा Sergei को सूचित करती है कि सभी लकड़ी काट ली गई है। Sergei उसे भिखारी को आधा रूबल देने को कहते हैं और यह भी बताते हैं कि अगर वह चाहे तो हर महीने की पहली तारीख को लकड़ी काटने के लिए वापस आ सकता है, उसको हमेशा काम मिलेगा। अगले महीने की पहली तारीख को वह लकड़ी काटने के लिए पुनः आता है और फिर से आधा रूबल कमाता है। बाद में वह Sergei के यार्ड में कई बार लौटता है और उसे हर बार काम दिया जाता है। वह लकड़ी को व्यवस्थित करता है, आसनों बैठने का और गद्दों की धूल साफ करता है। हर बार उसे 20 से 40 कोपेक दिए जाते हैं और एक बार उसे पुरानी पतलून भी दी जाती है। जब Sergei एक नए घर में जाते हैं तो वह फर्नीचर की पैकिंग करने के काम पर रखा जाता है। इस बार वह चुप, शांत और उदास आता है। वह काम करने का दिखावा भी नहीं करता है। वह ठंड से कांपता है और शर्मिंदा होता है। Sergei उससे उसका नाम पूछते हैं। वह कहता है कि उसका नाम लस्कोफ है। Sergei उसे अपने मित्र के पास भेजते हैं और कहते हैं कि तुम्हें कुछ नकल करने का काम दिया जाएगा। Sergei उसे कड़ी मेहनत करने, शराब न पीने के लिए इत्यादि सलाह देते हैं। उस दिन के बाद से वह काम पर नहीं लौटता है। दो साल गुजर जाते हैं। एक शाम जब Sergei एक थिएटर की टिकट खिड़की पर टिकट खरीद रहा होता है तो वह उसके बगल में एक छोटे आदमी को नोटिस करता है जो घुंघराले फर का कोट और टोपी पहने हुए होता है। यह आदमी समय-समय पर टिकट मांगता है और तांबे के सिक्कों से भुगतान करता है। Sergei को पता चलता है कि यह शख्स लस्कोफ है और उससे पूछता है कि वह क्या कर रहा है। लस्कोफ कहता है कि वह अच्छा कर रहा है, वह एक नोटरी है और एक महीने में 35 रूबल कमाता है। Sergei खुश हो जाते हैं और लस्कोफ से कहते हैं कि वह उसके लिए लगभग एक धर्मपुत्र की तरह है। वे लस्कोफ को डांट याद दिलाते हैं जो उसने उसे दिया था और उसके शब्दों को नहीं भूलने के लिए धन्यवाद किया। लस्कोफ Sergei को धन्यवाद देता है और कहता है कि यह Sergei की मदद के लिए धन्यवाद नहीं था, यह तो ओल्गा के लिए था। यह ओल्गा ही थी जिसने उसे बचाया। वह बताता है कि जब वह Sergei के घर जाता था तो ओल्गा उसके सामने बैठती थी, वह दुखी हो जाती थी और रोते हुए कहती थी कि लस्कोफ एक दुर्भाग्यशाली शराबी है, इसको जीवन में कोई खुशी नहीं मिलेगी। वह रोती और दुखी होती थी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह उसके लिए लकड़ी काटती थी। वह कबूल करता है कि उसने कभी लकड़ी का एक टुकड़ा नहीं काटा। ओल्गा ने सब किया और उसने उसे बचाया। वह जानता है कि उसके शब्दों और दयालु कार्यों ने उसका दिल बदल दिया, उसे सही रास्ते पर लाई और वह उसे कभी नहीं भूलेगा। फिर थिएटर की घंटी बजती है और लस्कोफ नतमस्तक होता है और गैलरी के लिए चल देता है।